मेष राशि वालों, मेरे मित्रों, आप सभी का आज के ज्योतिष के इस चेतावनी पर एक कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। हृदय से अभिनंदन है। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करें। आपके हर कार्य में आपका साथ में दोस्त हो तो अगले तीन दिनों में भूल कर भी यह एक चीज किसी को मत दे देना। जी हां दोस्तों, यह हमारी आपको एक बहुत बड़ी चेतावनी है। यदि आपने इस बात को नहीं माना तो फिर हम आपसे गारंटी के साथ कहते हैं कि आप अपने जीवन में बहुत बड़ी मुसीबत तुमको खुद ही निमंत्रण दे देंगे और अपनी बर्बादी के खुद ही जिम्मेदार होंगे। और एक बात हम आपको और बता दें कि जो बातें हम आपको आगे इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, उन बातों को आप बिल्कुल भी हल्के में मत लेना, मजाक समझने की भूल मत कर लेना, क्योंकि जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं पूर्ण रूप से शास्त्रीय पद्धति और ज्योतिषीय आकलन पर आधारित है। हमने आपकी राशि के ग्रह नक्षत्रों का अच्छी तरह से अध्ययन किया है और सिगरी अध्ययन के बाद जो जरूरी बातें, बेहद ही आवश्यक बातें हम बाहर निकल कर आई हैं और उन्हीं बातों को हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो बस पूरे विश्वास के साथ ठंडे दिमाग से एकांत में बैठकर इस वीडियो को देखें और हर एक बात को समझने का प्रयास करें। दोस्तों, यकीन माने कि हम दिन रात प्रयास करके बहुत मेहनत से आपके लिए सर्वोत्तम जानकारी का भंडार लेकर आते हैं। अब ऐसे में यह आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप इस ज्ञान का सम्मान करें और इसे अपने जीवन में उतार हैं, ताकि आपके जीवन में कुछ नए और आपकी मन के मुताबिक आश्चर्यजनक परिणाम आपको हासिल हो, आपको खुशियां मिले, ईश्वर का आशीर्वाद मिले, धन दौलत संपदा मिले और इन सब के बाद आप अपने जीवन में आनंद को प्राप्त हो, सुख हो गया। अब इतनी बातों के बाद हम ये समझते हैं कि आपके मन में निश्चित तौर पर यह प्रश्न तो अवश्य आ रहा होगा कि आखिर ऐसी कौन सी चीज है जिसको किसी को देने मात्र से ही आ जीवन में बर्बादी का आगमन हो जाएगा। और दूसरी बात यह है कि इस चीज के पीछे ऐसा कौन सा विधान जुड़ा हुआ है, यानी कि इस जानकारी का स्रोत क्या है, कौन सा ग्रह, कौन सा नक्षत्र, कौन सा ऐसा योग है जो आपको इस चीज के लेन देन से रोक रहा है। तो दोस्तों, आप चिंता ना करें, हम आगे वीडियो में आपको हर एक बात पूरे विस्तार के साथ बताने जा रहे हैं और जब यह वीडियो समाप्त होगा तो हम गारंटी देते हैं कि आप निश्चित तौर पर संतुष्ट होंगे, आपके मन को बहुत ही अच्छा लगेगा, आपको पता चल जाएगा कि आपने अपना समय खराब नहीं किया है, आपको बेहतरीन ज्ञान हासिल हुआ है। अब आप अपने जीवन को बदलने में पूर्ण रूप से सक्षम हैं। तो चलिए बिना समय गवाएं आज के सभी हद ही महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है कि कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां दुर्गा अवश्य लिखें। माता रानी की कृपा की आवश्यकता तो इस धरती के हर एक जीव को है, फिर क्या आप और क्या हम सभी माता रानी की कृपा है।
उसकी दिशा आपकी ओर मुड़ जाती है। दोस्तों, मानकर चलिए कि गंगा जी तो अपनी स्वच्छंद धारा में बहती चली जा रही हैं, लेकिन यदि आपको गंगा जल चाहिए तो दो ही रास्ते हैं। या तो आप स्वयं गंगा जी के पास जाइए और जल भरकर ले आइए, स्नान भी कर आइए, और दूसरा रास्ता यह है कि गंगा जी कुछ ऐसी विशेष कृपा करें कि वह स्वयं अपनी छोटी सी एक धारा आपकी ओर मोड़ दें और आपके जीवन को धन्य बना दें। तो अब गंगा जी चाहिए अपनी धारा, वरना बूढ़े दोस्तों, लेकिन मां दुर्गा की कृपा की धारा आपकी ओर अवश्य ही मर जाएगी। ऐसी हमारी आस्था है और बरसों की हमारी तपस्या और साधना का विश्वास है। जिन लोगों ने अपने नाम और स्थान लिखकर भेजे हैं और जिनके नाम से आहुतियां हो चुकी हैं, उन लोगों के भी कमेंट बॉक्स में ऐसे कमेंट आते हैं कि उनके जीवन में राहत आनी शुरू हो गई है, उनके जीवन से परेशानियां कटनी शुरू हो चुकी हैं। तो दोस्तों, सभी के जीवन में माता रानी की पूरी कृपा हो, सबका उद्धार हो, बस इसी कामना के साथ इस महत्वपूर्ण वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि इस एक चीज कालीन दिन आपको भूल कर भी नहीं करना है। अब दोस्तों, हम आपको बताएं कि जैसे कि किसी एक चीज के या किसी एक कार्य के करने से यदि जीवन में बर्बादी आती है और जब देखो का कुछ योग बनता है तो बुद्धि क्षमता भी बदल जाती है, यानी कि आदमी उसी कार्य की ओर आकर्षित होता है जो उसे बर्बादी की राह पर ले जाएगा। इसीलिए शायद हमारे बड़े ऐसा कहा है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, क्योंकि इंसान की बुद्धि जब विपरीत होगी तभी तो वह बिना साल में प्रवेश करेगा। तो मानकर चलिए कि आपको किसी चीज के लेन देन के लिए रोका जा रहा है और आपके ग्रहों की चाल यह कह रही है, यदि यह चीज आपसे दूर जाएगी तो आपके जीवन में बर्बादी आएगी। तो आप निश्चित तौर पर यकीन मानिए कि फिर ऐसे योग भी बनेंगे जो आपको उस चीज के लेन देन के लिए मजबूर करेंगे। ऐसी परिस्थितियों का निर्माण होगा कि आपको मजबूरी में उसका लेन देन करना होगा। इसी को कहते हैं परीक्षा की घड़ियां। अब जो इंसान इस विषय कुछ समझता है, इनकी गंभीरता को जानता है, वह तो संभल कर चलता है और अपने ऊपर नियंत्रण रखता है, और जो नहीं समझता वह भूल कर जाता है, फिर उसकी मेहनत का उचित फल मिलना बंद हो जाता है। और इसी को पूरे समय की शुरुआत भी कह देते हैं। इस प्रकार आपने कई बार लोगों को सुना होगा कि जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा था, अचानक पता नहीं क्या हो गया, किस सारी परिस्थितियां बदल शुरू हो गई, यानी कि काम धंधा व्यापार में भी गिरावट आती चली गई और रिश्ते ना तो मैं भी उधर पुत्र होनी शुरू हो गई। अब यह सब दोस्तों आपकी आर्थिक स्थिति से ही जुड़ा हुआ होता है। आप यकीन मानिए, चाहे घर का चयन सुकून हो, सुख समृद्धि हो, दुनियादारी के सारे रिश्ते नाते हो, सब कहीं ना कहीं मूल में जाकर आपके अर्थ, आपके धन, आपकी आप से ही जुड़े हुए हैं। इसी वजह से जो लोग बेरोजगारी का दंश भोग रहे हैं, उनसे दुनिया किस है उसकी दिशा आपकी ओर मुड़ जाती है। दोस्तों, मानकर चलिए कि गंगा जी तो अपनी स्वच्छंद धारा में बहती चली जा रही हैं, लेकिन यदि आपको गंगा जल चाहिए तो दो ही रास्ते हैं। या तो आप स्वयं गंगा जी के पास जाइए और जल भरकर ले आइए, स्नान भी कर आइए, और दूसरा रास्ता यह है कि गंगा जी कुछ ऐसी विशेष कृपा करें कि वह स्वयं अपनी छोटी सी एक धारा आपकी ओर मोड़ दें और आपके जीवन को धन्य बना दें। तो अब गंगा जी चाहिए अपनी धारा, वरना बूढ़े दोस्तों, लेकिन मां दुर्गा की कृपा की धारा आपकी ओर अवश्य ही मर जाएगी। ऐसी हमारी आस्था है और बरसों की हमारी तपस्या और साधना का विश्वास है। जिन लोगों ने अपने नाम और स्थान लिखकर भेजे हैं और जिनके नाम से आहुतियां हो चुकी हैं, उन लोगों के भी कमेंट बॉक्स में ऐसे कमेंट आते हैं कि उनके जीवन में राहत आनी शुरू हो गई है, उनके जीवन से परेशानियां कटनी शुरू हो चुकी हैं। तो दोस्तों, सभी के जीवन में माता रानी की पूरी कृपा हो, सबका उद्धार हो, बस इसी कामना के साथ इस महत्वपूर्ण वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि इस एक चीज कालीन दिन आपको भूल कर भी नहीं करना है। अब दोस्तों, हम आपको बताएं कि जैसे कि किसी एक चीज के या किसी एक कार्य के करने से यदि जीवन में बर्बादी आती है और जब देखो का कुछ योग बनता है तो बुद्धि क्षमता भी बदल जाती है, यानी कि आदमी उसी कार्य की ओर आकर्षित होता है जो उसे बर्बादी की राह पर ले जाएगा। इसीलिए शायद हमारे बड़े ऐसा कहा है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, क्योंकि इंसान की बुद्धि जब विपरीत होगी तभी तो वह बिना साल में प्रवेश करेगा। तू मानकर चलिए कि आपको किसी चीज के लेन देन के लिए रोका जा रहा है और आपके ग्रहों की चाल यह कह रही है, यदि यह चीज आपसे दूर जाएगी तो आपके जीवन में बर्बादी आएगी। तो आप निश्चित तौर पर यकीन मानिए कि फिर ऐसे योग भी बनेंगे जो आपको उस चीज के लेन देन के लिए मजबूर करेंगे। ऐसी परिस्थितियों का निर्माण होगा कि आपको मजबूरी में उसका लेन देन करना होगा। इसी को कहते हैं परीक्षा की घड़ियां। अब जो इंसान इस विषय कुछ समझता है, इनकी गंभीरता को जानता है, वह तो संभल कर चलता है और अपने ऊपर नियंत्रण रखता है, और जो नहीं समझता वह भूल कर जाता है, फिर उसकी मेहनत का उचित फल मिलना बंद हो जाता है। और इसी को पूरे समय की शुरुआत भी कह देते हैं। इस प्रकार आपने कई बार लोगों को सुना होगा कि जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा था, अचानक पता नहीं क्या हो गया, किस सारी परिस्थितियां बदल शुरू हो गई, यानी कि काम धंधा व्यापार में भी गिरावट आती चली गई और रिश्ते ना तो मैं भी उधर पुत्र होनी शुरू हो गई। अब यह सब दोस्तों आपकी आर्थिक स्थिति से ही जुड़ा हुआ होता है। आप यकीन मानिए, चाहे घर का चयन सुकून हो, सुख समृद्धि हो, दुनियादारी के सारे रिश्ते नाते हो, सब कहीं ना कहीं मूल में जाकर आपके अर्थ, आपके धन, आपकी आप से ही जुड़े हुए हैं। इसी वजह से जो लोग बेरोजगारी का दंश भोग रहे हैं, उनसे दुनिया किस प्रकार बर्ताव करती है, किस प्रकार उनका शोषण किया जाता है, मजाक उड़ाया जाता है। आप अच्छी तरह से यह बात समझते हैं, यानी कि आपके पास यदि माता लक्ष्मी की कृपा है तो आपको सारी दुनिया नमस्कार करती है, आपके आगे पीछे घूमती है। और यदि आप कंगाल हैं, आपके पास फूटी कौड़ी भी नहीं है, तो कोई भी रिश्ता नाता या फिर कोई भी सगा संबंधी आपके लिए खड़ा नहीं होना चाहता है। आपके साथ बात करना भी लोगों को उस समय की बर्बादी लगती है। तो बस दोस्तों, हम यही चाहते हैं कि आपके जीवन में इस प्रकार कसम है कभी भी नहीं आए। हालांकि पहले आपने अपने जीवन काल में कई बार इस प्रकार का समय देखा है जब आप पूरी तरह से कंगाल हो चुके थे, लेकिन अब आपके जीवन में ऐसा समय नहीं आना चाहिए। इसलिए पल प्रतिपल कि आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं। हर एक ग्रह नक्षत्र की बदलती चाल के बारे में आपको ज्ञान देने की कोशिश करते हैं। अब आपको यह बात समझनी चाहिए दोस्तों के आज जो ग्रह आपके लिए अच्छे फल दे रहा है, हो सकता है कि दो दिन बाद उसी ग्रह का आपके ऊपर कोई प्रभाव ना पड़े और कोई नकारात्मक ग्रह यानी क्रूर ग्रह आपकी राशि में कुछ इस प्रकार से गुर्जर करने लगे कि आपको नकारात्मक परिणाम प्राप्त होने लगे। तो अब हर एक ग्रह का अपना एक विशेष उपाय होता है, विशेष प्रभाव होता है। यदि आप समझते हैं यह परिवर्तन किस प्रकार चल रहा है, गोचर किस प्रकार हो रहा है, तो आप उसी के अनुसार जीवन में छोटे-छोटे बदलाव करते जाएंगे, कुछ उपाय करते जाएंगे, तो आपको नकारात्मक क्रूर ग्रहों का ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये आपके जीवन बाधाएं बहुत कम आएंगे, जीवन सुचारू रूप से चलता रहेगा। अब ऐसे में कुछ लोग यह कहेंगे कि हम इन सब फालतू की बातों को नहीं मानते हैं, हम तो केवल अपने आप में रहते हैं और हमें अपने जीवन में पता है क्या करना है क्या नहीं करना है। दोस्तों, ये वही लोग होते हैं जिन्हें ना तो धर्म के बारे में पता है, ना ही ईश्वर के बारे में पता है और ना ही ज्योतिष शास्त्र के बारे में एक शब्द भी पता है कि यदि इन्हें इन सब चीजों के बारे में ज्ञान हो, इनकी महत्व को यह समझें तो निश्चित तौर पर यह इनका प्रयोग करना भी जाने नहीं। तो आप विचार करके देखिए कि पुराने जमाने के राजा महाराजा अपने पास मंत्री, ज्योतिषाचार्य और प्रकांड विद्वानों को क्यों रखा करते थे, पंडितों को क्यों रखा करते थे? क्योंकि वे अपने जीवन में तरक्की करना चाहते थे, अपनी राजपाट को हमेशा बनाकर रखना चाहते थे। अब ऐसी म्यूजिक राजा आर्षि मुनियों का सम्मान करना भूल जाते थे, अपने गुरुओं का, ज्योतिष आचार्यों का, पंडितों का अपमान करते थे, वह मिट्टी में मिल जाया करते थे। तो इन सब बातों का दोस्त बहुत अधिक महत्व है। बस आपके मानने से ही सारे परिवर्तन होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आप मानेंगे तो आप जानेंगे, और अगर जानेंगे तो आप बदलाव के लिए उपाय और प्रयास करना शुरू कर देंगे और यहीं से आपके जीवन में परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा।
दोस्तों, इन सारी बातों को हम आपसे इसलिए बताते हैं ताकि आपके मन में भूल कर भी गलती से भी विष का वास हो ना हो जाए, या दोस्तों विश्व का वास यदि मन में हो गया तो बहन का भूत दिमाग पर चढ़ जाता है। फिर इंसान को हर जगह केवल और केवल गलतियां, त्रुटियां, नकारात्मकता है दिखाई देती रहती है। इसलिए विश्वास करिए, इस सारी जो आसपास हमारी व्यवस्थाएं बनाई गई हमारे पुरखे पूर्वजों के द्वारा भी हमारे जीवन को सरल बनाने के लिए हैं। अब आप दोस्तों ध्यान से समझी, जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं वे बेहद ही महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, अपने जीवन में सामाजिक वातावरण में रहते हैं और लेन देन करना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, बिना लंदन के काम चलता भी नहीं जाए। लेकिन दोस्तों, इस प्रक्रिया का अनुसरण करते करते हम यह भूल जाते हैं कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका लेन देन गलती से भी नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में इनके लेन देन को बाधित माना गया है, यानी कि मना किया गया है। तो कुछ चीजें हैं जिनके बारे में आज हम अभी आपको बताने जा रहे हैं। उसके बाद उस मुख्य चीज का जिसका एक विशेष ग्रह गोचर से संबंध है, उसके बारे में आपको बताएंगे। अब ज्ञान संपूर्ण हो तो जीवन में बड़े बदलाव ला सकता है। आधे अधूरे ज्ञान से जीवन में बदलाव लाने के बारे में सोचना बिल्कुल वैसा ही है जैसे बिना पतवार वाली नाव के सफर करने के बारे में सोचना। तो दोस्तों सुनिए ध्यान से, सबसे पहली चीज की आपको नमक किसी को भी नहीं देना है, यानी बाहर के इंसान को नमक नहीं देना है। यदि कोई बाहर का इंसान आपसे यह कहता है कि थोड़ा नमक दे दीजिए, हमारे घर में खत्म हो गया है, तो आप उसे किसी भी प्रकार से डाल दीजिए, लेकिन नमक कल इन दिन मत करिए। अब ऐसा क्यों? प्यारे दोस्तों, नमक के अंदर दो खूबियां होती हैं। शास्त्रों में बताया जाता है कि नमक को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए नमक को कभी जमीन पर गिरने नहीं दिया जाता है। जमीन पर नमक का गिरना अपशकुन माना जाता है। दूसरा था कि नमक के अंदर एक विशेष खूबी पाई जाती है कि यह नकारात्मक शक्तियों को सोख लेता है। अब आप समझिए, तभी आपको बार बार यह बताया जाता है कि जिस पानी में आप स्नान कर रही हैं उस पानी में थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। जिस पानी से आपको अच्छा लग जाते हैं उस पहुंचे में थोड़ा सा नमक मिलवा लीजिए। अब इन बातों को इसलिए बताया जाता है कि नमक नकारात्मक शक्ति को सोख लेता है। तो अब यदि आप नमक का किसी को लेन देन कर देंगे, यानी किसी को आप नमक दे देंगे, तो आपने दो गलतियां कर दी। पहली गलती तो यह है कि आपने अपने घर की लक्ष्मी स्वयं ही बाहर निकाल दी, और दूसरी कि आपने उड़ जाऊं के विधान को नहीं समझा और जाओ के संचालन को नहीं समझा और अपने घर के नमक को बाहर निकालकर आपने नकारात्मक ऊर्जाओं को अपने घर में आने का रास्ता दे दिया है। प्यारे दोस्तों, इसका लेन देन आपको नहीं करना है। दूसरा प्यारे दोस्तों, अपने घर की झाड़ू आपको किसी को नहीं देना है।
दूसरा, झाड़ू के बारे में एक नियम यह है कि आपके घर के अंदर की झाड़ू कभी भी बाहर नहीं लगानी चाहिए, यानी कि एक ही झाड़ू से आप घर के दरवाजे पर और घर के अंदर अगर झाड़ू लगाते हैं तो यह गलत है। आपको अपने घर के लिए एक अलग झाड़ू रखनी है और दरवाजे पर दूसरी झाड़ू रखनी है। दरवाजे पर झाड़ू लगाने के लिए यदि आप इस बात का ख्याल नहीं करती हैं तो आपके ऊपर वास्तु दोष उत्पन्न होता है और दरिद्रता आपके घर में प्रवेश करती है। तीसरा, प्यारे दोस्तों, अपने जूते चप्पल और अपने कपड़े कभी भी किसी को नहीं देनी चाहिए। चाहे आपका कोई मित्र है, दोस्त है, भाई है, चाहे कोई भी हो, आपका संगीत सगा रिश्तेदार ही क्यों ना हो, उसे कभी भी अपने कपड़े और अपने जूते चप्पल पहनने के लिए नहीं देने चाहिए। ऐसा क्यों प्यारे दोस्तों? जूते चप्पल और वास्तव में अलग अलग ग्रहों का वास बताया जाता है, जैसे कि जूते चप्पल में और शरीर के निचले भाग के वस्त्र में शनि का वास माना जाता है, शरीर के ऊपर के वस्त्रों में शुक्र का वास माना जाता है, गले में पहनने वाली चीजों में बुध का वास माना जाता है। तो इस प्रकार यदि आप अपनी चीजों का लेन देन करते हैं तो आप अपने समय को खराब करते हैं, अपने ग्रहों की व्यवस्था को खराब कर देते हैं। तो आपको ना केवल अपनी ये चीजें किसी को देनी है, ना ही किसी से लेनी है। घड़ी के बारे में भी आपको इसी बात का ख्याल रखना, अपनी घड़ी आपको किसी को भी पहनने के लिए नहीं देनी है और किसी और की घड़ी भी आप हो रहने के लिए नहीं लेनी है। घड़ी, जूते, चप्पल और कपड़े में विशेष उठ जाओ का वास होता है, क्योंकि इंसान के शरीर के सबसे नजदीक होती हैं और इंसान की खुद की आत्मिक ऊर्जा इसमें समाहित हो जाती है। इसीलिए तो आपने देखा होगा कि जब कोई इंसान मृत हो जाता है तो उसके अंतिम संस्कार के बाद उसके द्वारा प्रयोग किए जाने वाले कपड़े और चीजें उस घर में नहीं रखी जाती हैं, उनका भी विसर्जन कर दिया जाता है ताकि उस इंसान की ऊर्जा जो उन्हें चीज और वस्त्रों में समाहित है उसका भी विसर्जन हो जाएगा। इसी प्रकार प्यारे दोस्तों, आपको शाम के समय ख्याल रखना है, सफेद रंग की कोई भी वस्तु किसी को नहीं देनी है, जैसे दूध, दही, शक्कर या फिर कोई सफेद रंग का वस्त्र किसी को नहीं देना है। कोई मांग नहीं आए तब भी उसे नहीं देना है, क्योंकि यह समय शुक्र को समर्पित होता है और सफेद रंग की चीजों का संबंध शुक्र से माना जाता है। यदि आप इन चीजों का इस समय पर लेन देन कर दी, किसी को दे देते हैं तो आपको शुक्र के दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। आपके घर में कलेश हो जाता है, आपका दाम्पत्य जीवन भंग हो जाता है और आपकी जीवन में जो शांति और सुकून कायम थी वह गायब हो जाती है। आपको मानसिक पीड़ा और यात्राएं मिलनी शुरू हो जाती हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि आपके जीवन में जो आनंद प्राप्ति हो रहा था, सुख मिल रहा था, वह हो जाता है, समाप्त हो जाता है।
इसी प्रकार प्यारे दोस्तों, आपको शाम के समय भूल कर भी किसी को पैसे नहीं देने हैं। यह प्यारे दोस्तों का शाम का समय बेहद ही महत्वपूर्ण होता है कि शाम के समय में कई अच्छी योग बनते हैं जो आपको लाभ पहुंचाने के लिए बनते हैं। जैसे सर्वार्थ सिद्धि योग बनता है, प्रदोष काल होता है, गोधूल्य समय काल कहा जाता है। अब ऐसे समय में आप अपनी धन लक्ष्मी को किसी को देंगे, भले ही फिर चाहे अपना काम करवाने के लिए आप दे रहे हैं, लेकिन लक्ष्मी तो आपके घर से जा ही रही है, तो इसका आपके जीवन में नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आपके घर में लक्ष्मी का वास अमृत होता है, पैसे रुपए की आवक अवरुद्ध होती है। जी हां प्यारे दोस्तों, इस बात का आपको विशेष ख्याल रखना चाहिए। तो यह तो थी दैनिक उपयोग की चीजें जिनको आपको इस समय लंदन करना है और किस समय नहीं करना है। इस विषय पर हमने आपको सारी जानकारी विस्तार से बता दी है। अब ध्यान से सुनिए कि अगले तीन दिनों में आपको कौन सी एक चीज है जिसका लेन देन नहीं करना है। दोस्त, आपको हम बता दें कि अगले तीन दिनों में शनि के साथ राहु का एक विशेष गोचर हो रहा है। ऐसे में आपको काली रंग की किसी भी वस्तु का किसी के साथ लेन देन नहीं करना है। ना तो आपको काली रंग की अपनी कोई वस्तु किसी को देनी है और ना ही किसी से इस काले रंग की वस्तु लेनी है। चाहे अब यह पहनने की कोई वस्तु है, इस्तेमाल की कोई वस्तु है या फिर खाने पीने की कोई सामग्री है। अब आप यकीन मानिए प्यारे दोस्तों कि अगले तीन दिनों में ऐसी कई परिस्थितियों का निर्माण होगा जिसमें कि काली रंग की कोई वस्तु कोई आपसे मांगेगा। अवश्य ही अब आप जब उस वस्तु का लेन देन करने चलें तो निश्चित तौर पर अपने दिमाग में यह विचार लेकर अवश्य आएं कि यह काले रंग की वस्तु है या नहीं है। मानकर चलिए कि आपके पास काले रंग के जूते हैं और कोई मांग रहा है कि अपने जूते दे दो एक दो दिन के लिए या कुछ समय के लिए, तो देखना कि वे जूते काले रंग की तो नहीं है, और हम गारंटी के साथ कहते हैं कि निश्चित तौर पर काले रंग के ही होंगे। क्योंकि प्यारे दोस्तों, जब बुरा समय को होता है तो परिस्थितियां ही कुछ इस प्रकार की बनने लगती हैं कि आपको उसी कार्य को करने के लिए बाध्य किया जाता है। तभी तो आपका बुरा समय आएगा। तो निश्चित तौर पर अगले तीन दिनों में काले धन की किसी वस्तु के लेन देन की परिस्थितियां बनेंगी। आपको संभल कर रहना है, लेन देन करते समय सावधानी बरतनी है। ऐसे में यदि कोई मानता है तो आप क्या करें? आप पहला कार्य कर सकते हैं कि अपनी बौद्धिक बल का प्रयोग करें और किसी भी प्रकार से इस बात को टाल दें, अन्यथा आपके रिश्ते नाते भी प्रभावित हो सकती हैं।
अब किसी विशेष मुहूर्त काल को टालने के लिए आप किसी के साथ अपने रिश्ते तो खराब कर नहीं देंगे, क्योंकि मांगने वाले को नहीं पता कि आपकी राशि में किस प्रकार की ग्रहों का गोचर हो रहा है। वह तो एक सामान्य प्राकृतिक प्रक्रिया का पालन कर रहा है, उसकी जरूरत है, इसलिए भाई मांग रहा है तो आपको या तो किसी बात को कहकर उसे टाल देना है या फिर कोई ऐसा बहाना बनाना है जो कि वास्तविक लगे और सच्चाई के, यानी कि कोई झूठ मूठ बात नहीं बोलनी है जिससे कि आपको पछताना पड़े और आपका रिश्ता भी खराब हो जाए। यह बात हम आपसे इसलिए कह रहे हैं कि योग तो जीवन में बनते बिगड़ते रहते हैं, इनके चक्कर में आप किस किस से अपने रिश्ते खराब करेंगे। वैसे भी हम आपको बता दें कि आपकी राशि के जातक रिश्ते नातों की मामले में थोड़े से कम भाग्यशाली होते हैं, यानी कि इन्हें इतना अधिक प्रेम और विश्वास दूसरों से मिल नहीं पाता है। अब ऐसे में यदि आप खुद ही अपने रिश्तों को बर्बाद करने लगेंगे तो फिर आपके पास कोई भी नहीं रह जाएगा, आप अकेले ही खड़ी दिखाई देंगे। तो अब यह तो थी बात कि आपको काले रंग की वस्तु का दिन किसी को नहीं करना या नहीं देनी किसी को नहीं है। अब हम बात करते हैं उस विषय की जो आपके लिए बेहद आवश्यक है, यानी कि आप इस विशेष युवती का लाभ कैसे ले पाएंगे। यह बेहद आवश्यक है क्योंकि प्यारे दोस्तों, शनि बेशक इस पूरे वर्ष आपके ऊपर हावी रहेंगे, शनि को ही समर्पित है यह पूरा वर्ष, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि इस वर्ष आपकी बर्बादी। शनि का मतलब बिल्कुल भी यह नहीं है कि आपकी बर्बादी का यह समय है। शनि तो आपको बहुत अधिक दे भी सकते हैं। शनि एक बेहद ही पवित्र और न्यायप्रिय ग्रह, तो आप यह न माने कि शनि है तो बस नुकसान ही होगा, शनि है तो लाभ भी होगा। बस आप कैसे लाभ हासिल करना है यह पता होना चाहिए। अब इसमें भी यदि राहु आ जाता है, उसका प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है। तो अब आप ध्यान से समझ, यह एक ऐसा गुप्त और बहुत ही शक्तिशाली उपाय आपको बताने जा रहे हैं जिसे आपको प्रयोग अवश्य करना चाहिए। कम से कम अगले 7 दिनों तक आपको इसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इस उपाय के प्रयोग से होगा ये किस शनि जुहू कि आपको कहीं ना कहीं हानि पहुंचाने का वातावरण तैयार कर रहे हैं, आपके लिए सकारात्मक हो जाएंगे। और एक बार जब शनि सकारात्मक हो गए तो राहुल को निश्चित तौर पर आपको लाभ देना ही होगा। तो हम गारंटी देते हैं कि आपने यदि इस उपाय को करना प्रारंभ किया आज अभी इसी वक्त से जब आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को सुन रहे हैं तो आप देखेंगे कि अगले 3 दिनों में आपको आकस्मिक धन लाभ होगा, आकस्मिक मान सम्मान में लाभ हासिल होगा, इन मान सम्मान बढ़ेगा। कहीं ना कहीं से आपको आकस्मिक ऐसी खबर अवश्य ही प्राप्त होगी जिससे कि आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपको लगेगा कि आपका जीवन सफल हो गया, जीवन में आनंद प्राप्ति शुरू हो गई है। जी हां प्यारे दोस्तों, तो अब ध्यान से सुनिए, यह उपाय बहुत ही कारगर है। तो आपको क्या करना है कि एक काले रंग की कपड़े की पोटली लेनी है। ये प्यारे दोस्तों, आज से ही आप इस उपाय को करना शुरू करिए।
प्यारे दोस्तों, अन्यथा कल से तो आप निश्चित तौर पर करना और आप देखेंगे कि चमत्कार होंगे। तो ध्यान से सुने, आपको काले रंग की कपड़े की पोटली लेनी है, कपड़ा गोरा होना चाहिए प्यारे दोस्तों, और उस पर जो लपेट आएंगे आप वह धागा भी काला होना चाहिए। अब उस कपड़े की पोटली में आपको क्या रखना है, ध्यान से सुनिए। उस कपड़े में आपको काली उड़द की दाल, जो प्यारे दोस्तों आठ मुट्ठी गिनकर भरनी है, आठ मुट्ठी काली उड़द की दाल रखनी है और एक लोहे का कड़ा यानी कि छल्ला आपको उसमें रखना है और उसे आप लपेटने एक पोटली का रूप देते हैं। अब आप देखें कि आपके आसपास शनिदेव का कोई मंदिर है या नहीं। यदि मंदिर है तो उस मंदिर में आपको उसे दान दे आना है। ऐसा आपको सात दिन तक लगातार करना है, यानी जब से आप इसे प्रारंभ करेंगे तब से लगातार सात दिनों तक यह उपाय आपको करना है और यह उपाय आपको शाम के समय करना होगा, यानी सूर्यास्त के बाद। अब ऐसे में कुछ लोग ये कहेंगे कि हमारे आसपास शनिदेव का कोई मंदिर ही नहीं है, तो इन लोगों के लिए हमारा कहना यह है कि आप यह दाल हनुमान जी के मंदिर में भी दे सकते हैं, या प्यारे दोस्तों यदि आप हनुमान जी के मंदिर में यह दाल का दान करेंगे तब भी शनिदेव बेहद प्रसन्न होते हैं। अब एक बात हम आपको बताएं कि जो लोग हनुमान जी का पूजन सच्चे मन से करते हैं, शनिदेव उनसे वैसे ही बहुत प्रसन्न रहते हैं, क्योंकि शनिदेव के ऊपर हनुमान जी का एक बहुत बड़ा, हनुमान जी ने जिस प्रकार रामायण में उनकी मदद की थी, रावण की यहां से उन्हें बचाया था, उसी प्रकार शनिदेव ने भी उन्हें वचन दिया था कि वे हमेशा हनुमान जी के साधकों की मदद करी गए, उन्हें कभी हानि नहीं पहुंचाएंगे। तो यह एक छोटा सा उपाय है, आप हनुमान जी के मंदिर भी जा सकते हैं और इस दाल को दान कर सकते हैं। इस दाल में एक लोहे का कड़ा भी रखा हुआ है, जवाब दान करें, यह बता अवश्य दें। सात दिनों तक इस उपाय को करिए और चमत्कारी परिणाम देखें। प्यारे दोस्तों, जहां शनि आपको परेशान करने वाले थे, वहीं अब शनि आपके पक्ष में होंगे और ऐसा जबरदस्त लावा पहुंचेंगे, आप भी चौंक जाएंगे। इस उपाय की महिमा लाल किताब में खूब बताई गई है। प्यारे दोस्तों, में वैदिक परंपरा के अनुसार शनिदेव को कोई भी काले रंग की वस्तु दान की जाए तो शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं। तो यह उपाय शनिदेव के महत्व को बताता है, वैदिक परंपरा को बताता है और इस उपाय के कर लेने मात्र से शनिदेव के भयंकर से भयंकर दो उससे जातक मुक्त हो जाता है। तो आप भी इस उपाय को करिए और फिर हमें कमेंट करके बताना कि आपके जीवन में कोई बदलाव आया कि नहीं आया, आपको कोई अच्छी खबर प्राप्त हुई या नहीं हुई। हम बेसब्री से इंतजार करेंगे कि आपके ऊपर इस उपाय ने किस प्रकार से कार्य किया। प्यारे दोस्तों, हमें पूर्ण विश्वास है, हंड्रेड परसेंट हमें इस उपाय के ऊपर पूरा विश्वास है कि यह आप बहुत अच्छी खबर दिलाएगा, आपको बहुत बड़ी लाभ दिलाएगा। इसी के साथ साथ प्यारे दोस्तों, यदि आपके मन में कोई प्रश्न उठता है इन बातों को लेकर तो आप कमेंट करके पूछे, हम आपके प्रश्नों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां दुर्गा करो।
अवश्य लिखना, जय शनिदेव कृपा करो। अवश्य माता दुर्गा और शनिदेव की सम्मिलित कृपा आपको निश्चित तौर पर प्राप्त होगी। यदि ज्योतिष कार्यक्रम आपको पसंद आया है, लाइक अवश्य करें। चैनल पर पहली बार आई है तो सब्सक्राइब कर लें, हमारा मनोबल बढ़ता है। बंधु, आपके प्रेम और विश्वास से ही हम यहां तक आ गए हैं, आज ही जाएंगे, हमें पूरा विश्वास। आपका प्रेम हमें इसी प्रकार मिलता रहेगा।